नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने YouTube channel Smart Learning India पर। आज हम आपके लिए पर्यावरण अध्ययन से रिलेटेड एक वीडियो लेकर आए हैं जिसमें 31 लाइनर क्वेश्चन है, जो कि जो कि S T E T, U P T E T, C T E T and T E T के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो बिना देर किए हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, नोबेल गैस में से वह गैस जो वायु में नहीं पाई जाती। क्या क्वेश्चन कर रहा है? नोबेल गैसों में से वह गैस जो वायु में नहीं पाई जाती, तो रेडॉन जो है कि वायु में नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू है, वातावरण में सर्वाधिक प्रतिशत है। वातावरण में सर्वाधिक गैस कौन सी है? तो नाइट्रोजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री है, यदि पृथ्वी पर पाई जाने वाली वनस्पतियां, पेड़ पौधे समाप्त हो जाएं तो वह गैस जिसकी कमी हो जाएगी। पृथ्वी पर पाई जाने वाले पेड़ पौधे समाप्त हो जाए तो कौन सी गैस की कमी हो जाएगी? तो ऑक्सीजन गैस की। किसकी? ऑक्सीजन गैस की कमी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, question number four. Question number four है, वह कार्य जो पेड़ पौधों का नहीं है, वह कार्य जो पेड़ पौधों का नहीं है कौन सा है? वायु का प्रदूषण। नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, पृथ्वी के कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है कौन? तो प्रकाश संश्लेषण जो है पृथ्वी के कार्बन डाई कार्बन चक्र में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा को नहीं बढ़ाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपक्षय का विज्ञान सॉरी अपक्षय का विचार संबंधित है। अपक्षय का विचार किससे संबंधित है? तो आंसर होगा एक प्राकृतिक क्रिया से जो चट्टानों को सूक्ष्म कणों में विभक्त करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मौसम विज्ञान, ये विज्ञान है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन का मुख्यालय अवस्थित है, कहाँ है? तो ये जिनेवा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट है, विश्व मौसम विज्ञान समय लागू हुआ था, यानी विश्व मौसम विज्ञान समय कब लागू हुआ था? तो 23 मार्च 1950 को लागू हुआ था। नेक्स्ट नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, यूएनईपी, यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ है? तो नैरोबी में है। कहाँ पे है? नैरोबी में है। अब यूएनईपी के बारे में कुछ बता देते हैं। तो यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम होता है। यूएनईपी का full form United Nation Environment Programme होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना कब हुई थी? तो 1972 में। ये देखो यूएनईपी का फुल फॉर्म है।
कब हुआ था? यानी यूएनईपी का की स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूएनईपी के वर्तमान प्रमुख कौन है? तो एरिक सोलहेम है। कौन है? Erik Solheim. Next, EP EPA का पूर्ण रूप क्या है? ईपीए का फुल फॉर्म क्या होता है? तो होता है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी। क्या होता है? Environmental protection agency. Next question number thirteen, EPA संयुक्त राष्ट्र अमेरिका की संघीय एजेंसी है जिसकी स्थापना कब हुई थी? तो ईपीए की स्थापना 2 दिसंबर 1970 को हुआ। कब हुआ? 2 दिसंबर 1970 को। नेक्स्ट है एनईए से आशय, यानी कहने का मतलब है एनईए का फुल फॉर्म होता है national environment sorry national environment authority. क्या होता है? National environment authority. Next question, next है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय अवस्थित है। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ है? तो ये एम एम्स एम्स्टर्डम में। कहाँ है? एम्स्टर्डम में। नेक्स्ट है इको मार्क। इको मार्क उन भारतीय उत्पादों को दिया जाता है जो पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण होते हैं। किसको दिया जाता है इको मार्क? तो ये दिया जाता है पर्यावरण के प्रति मैत्रीपूर्ण हो। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स द्वारा वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जा रहा है। तो ये तो अभी मैंने बताया किसको दिया जाता है, इको मार्क प्रमाण पत्र। नेक्स्ट नेक्स्ट है पर्यावरण अनुकूल उपभोक्ता उत्पादों को चिन्हित करने के लिए सरकार ने आरंभ किया। क्या आरंभ किया? तो इको मार्क आरंभ किया। नेक्स्ट है धारणीय कृषि। धारणीय कृषि का अर्थ क्या होता है? तो धारणीय कृषि का अर्थ होता है भूमि का इस प्रकार प्रयोग की उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे। क्या? भूमि का इस प्रकार प्रयोग कि उसकी गुणवत्ता अक्षुण्ण बनी रहे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत में टिकाऊ कृषि के लिए, भारत में टिकाऊ कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन चल रहा है। तो ये कब से कब तक चल रहा है? तो वर्ष 2014 से 15 तक चलेगा, यानी चल चुका। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, भारत में हरित गृह कृषि यानी ग्रीन हाउस फार्मिंग प्रारंभ करने वाला राज्य कौन सा है? तो ये पहला राज्य पंजाब है। नेक्स्ट, नगरीकरण नगरीकरण एवं औद्योगिकरण हानिकारक है। संतुलित विकास के लिए पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी के लिए जैव क्या है? तो आंसर होगा विविधता के संरक्षण के लिए। किसके लिए? विविधता के संरक्षण के लिए। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23 है, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के किस प्रावधान के अनुरूप अधिनियमित हुए थे? तो आंसर होगा स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। किसका अंग माना जाता है? तो स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 24 है, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो जस्टिस आदर्श कुमार गोयल जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25 है, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण की स्थापना राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 के तहत कब की गई थी? तो 18 अक्टूबर 2010 को। कब? 18 अक्टूबर 2010 को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26 है, हरित विकास ग्रीन डेवलपमेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो डब्ल्यू एम एडम्स है। कौन है? W M Adams. Next question number 27 है, आमतौर पर समाचारों में आने वाला प्लस ट्वेंटी सम्मेलन कौन सा है? तो धारणीय विकास सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन है। धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28 है, रियो प्लस ट्वेंटी धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का रघु लघु नाम है। यह सम्मेलन जून 2012 में संपन्न हुआ था। कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो ब्राजील में हुआ। कहाँ पे हुआ? Rio de Janeiro Brazil. Next है क्वेश्चन नंबर 29 है, पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव आयोजित कब हुआ था? पृथ्वी सम्मेलन यानी कहा जाता है कि फिफ्थ पृथ्वी सम्मेलन आयोजित कब हुआ था? पांचवा पृथ्वी सम्मेलन आयोजित उन्नीस सौ सत्तानवे में हुआ। कब हुआ? 1997 में हुआ। नेक्स्ट जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी है, 23 से 27 जून यानी 23 से 27 जून उन्नीस सौ संतानवे के मध्य संयुक्त राष्ट्र महासभा ने एक विशेष बैठक का आयोजन किया जो रियो प्लस फाइव या पृथ्वी सम्मेलन के पांचवे के नाम से जाना जाता है। वो कहाँ पे हुआ था? तो ये न्यूयॉर्क में हुआ था। कहाँ हुआ था? न्यूयॉर्क में हुआ था। फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो? यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। वीडियो को लाइक कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद।